Hey everyone, welcome और welcome back to my channel Suhu those are new. Hi, my name is Sweksha and आज का जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला कर्ड एंड पोटैटो की सब्ज़ी। ये मैंने फ़र्स्ट टाइम आज ही ट्राई की है और इसकी जो recipe है मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, सोचा आप लोग के साथ शेयर कर लेती हूँ। सबसे पहले आपको कर्ड लेना है, फ्रेश कर्ड ले लीजिए, ज़्यादा खट्टा ना हो। उसको बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें पाव भाजी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। मैंने सिंपली यहाँ पे तीन ही मसाले ऐड किए हैं, लाल मिर्च, हल्दी और धनिया पाउडर। ये तीन मसाले आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे जो सॉल्ट है, हम सबसे बाद में ऐड करेंगे एंड में, क्योंकि ये फट जाएगा नहीं तो। यहाँ पे मैंने ऑनियन और ग्रीन चिली को बारीक कट कर लिया है। यहाँ पे मैंने लिए करी लीफ। इसके बाद एक पैन लेना है आपको, पैन में ऑयल गरम कर लेना है। मस्टर्ड ऑयल लिया है मैंने यहाँ पे। मस्टर्ड ऑयल में ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, इसलिए मैं यूज़ कर रही हूँ। जब ये अच्छा गर्म हो जाए, यहाँ पे हम ऐड करेंगे थोड़ा सा हींग। इसके बाद मैंने ऐड किया मस्टर्ड सीड्स और जीरा, ऑनियन, ग्रीन चिली, ये सब डाल देंगे। यहाँ पे करी लीफ डाल देंगे और अच्छे से इसे पका लेंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए, इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बॉयल्ड पोटैटो। मैंने पहले से बॉईल करके कट करके रख लिए थे, यहाँ पे मिक्स कर देंगे। इसे आपको 5 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाना है। ऑलरेडी पके हुए हैं, बस थोड़ा सा पकाएंगे तो फ्लेवर और अच्छा आएगा। तो इसे ढककर अच्छे से पका लेते हैं सिर्फ 5 मिनट के लिए। एक बार बीच में चलाना भी है आपको और ढक देंगे इसे। ये देखिए, इसके बाद जो हमने पेस्ट तैयार किया था कर्ड का, वो इसमें डाल देंगे सारा। अभी सॉल्ट नहीं डालना है आपको, सिर्फ सिंपली चलाना है, 2 मिनट के लिए चलाएंगे इसे। ये देखिए, इस तरीके से आपको चलाना है, ताकि कंटिन्यूसली चलाना है ताकि ये फटे नहीं। अगर आप कंटिन्यू नहीं चलाएंगे तो आपका जो दही है वो फट जाएगा। और सॉल्ट भी बिल्कुल भी नहीं डालिएगा स्टार्टिंग में। जब आप फ्लेम को बंद कर देंगे उसके बाद आपको सॉल्ट डालना है। तो ये देखिए, मैंने चला लिया, इसका कलर धीरे धीरे आ रहा है। सॉल्ट ऐड करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यूसली चलाना है और फ्लेम को ऑफ ही रखना है। ये देखिए, इसका कलर कितना अच्छा आ गया। आप चाहें तो काश्मीरी मिर्च भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, आपको थोड़ा रेडिश कलर मिल जाएगा। मुझे पसंद नहीं इसलिए मैंने ऐड नहीं की। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। एक प्लेट में इसे निकाल लेंगे और गार्निश करेंगे कोरिएंडर लीफ से। I hope आपको ये recipe अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।